नमस्कार, अन्नपूर्णा आपकी रसोई में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ bharvapyajkisabji, जिसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है मीडियम साइज़ के प्याज। प्याज को मैंने धो के साफ़ कर लिया है और इस तरह से प्याज में कट लगा लिया है। यहाँ पे मैंने लिया लहसुन, हरी मिर्च, प्याज, टमाटर और हरी मिर्च। टमाटर, प्याज और हरी मिर्च, लहसुन की बना लेती हूँ मैं ग्रेवी। इनकी क्वांटिटी मैंने थोड़ी ज़्यादा रखी है क्योंकि आप प्याज की भरवा सब्जी बना रहे हैं तो ग्रेवी की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रखिए, तभी आपकी सब्जी जो है ज़्यादा अच्छी बनेगी। गैस ऑन कर दिए, चढ़ा दिए मैंने कढ़ाई, जिसमें मैंने डाल दिया एक बड़ी चम्मच भर के तेल। यहाँ पे मैंने लिए खड़े मसाले, यहाँ पे मैंने लिए लौंग, इलायची, तेज़पत्ता, बड़ी इलायची, दालचीनी। तेल हमारा गर्म हो चुका है, डाल दिया मैंने जीरा। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ खड़े मसाले। खड़े मसाले हमें ज़रूर खाने चाहिए, हमारी सेहत के लिए अच्छे होते हैं और स्वाद सब्जी का टेस्ट है वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाता है। यहाँ पे मैंने डाली है दो हरी मिर्च, जिसको मैंने बारीक बारीक चॉप करके लिया है। ग्रेवी आप देख सकते हैं, ग्रेवी की क्वांटिटी है मैंने ज़्यादा रखी है। आप इस तरह से बनाइए सब्जी, बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनती है, बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आती है। ग्रेवी को मैं अच्छे से सेक लेती हूँ जब तक ग्रेवी हमारी तेल ना छोड़ दे। ग्रेवी अच्छे से सिक चुकी है, आप देख सकते हैं ग्रेवी ने तेल छोड़ दिया है। मैं यहाँ पे डाल रही हूँ मसाले, नमक स्वाद अनुसार, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया। अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ और मसालों को अच्छे से भून लेती हूँ। मसाले हमारे अच्छे से भुन चुके हैं। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक कप पानी। सबको कर देती हूँ मिक्स। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ प्याज। अच्छे से सबको मिक्स कर देती हूँ और 20 मिनट तक इसको मीडियम आंच पे पका लेती हूँ। 20 मिनट हो चुके हैं, आप देख सकते हैं हमारी सब्जी जो है बन के तैयार हो चुकी है। मैं इसमें डाल रही हूँ चाट मसाला।
और लीजिए, बन चुकी है हमारी bharvapyajkisabji तैयार। आप इस तरह से बनाइए, खाइए, फिर बताइए कमेंट्स में कैसा लगा। मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.